हेलो दोस्तो बाई सेल सिगनल सौफ्ट्वेर में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं आज हम एनालेसिस करेगे कॉमोडिटी का मार्केट कॉमोडिटी आज तारिक है 27 से 2029 और हमने कल लाइव किया था और देखते हैं कल का और आज का क्या डिफरांस है एल्यूमिनम के अंदर हमारा जो बाई सिगनल चल रहा था उसके अंदर कल करिबम चार बजे उसने एक्जिट करवा दिया सेल दे दिया कंफर्म दे दिया और कापी निची आया सॉफ्ट्वेर की कंडिशन यह है कि अगर सेल सिगनल के आगे डाउन साइड एरो बनता है तो सेल सिगनल कंफर्म बनता है और बाई सिगनल के पहले अगर अपर साइड ब्लू एरो बनता है तो buy signal बनता है तो अगर ये condition apply होती है तो ही आप software के अंदर काम कर सकते हैं या फिर seat number 2 में trade line को नीचे की तरफ cross कर जाए तब आप trade कर सकते हैं अब यहाँ side way market में आपको protection देगा अगर गलत signal होगा तो उसको ignore कर देगा ज्यादा से ज्यादा वो ignore करेगा यहाँ buy signal दिया यहाँ आपको बोला और उपर जाएगा hold करेए यहाँ बोला और उपर जाएगा hold करेए यहाँ भी बोला और उपर जाएगा hold करेए यहाँ भी बोला आपको और उपर जाएगा hold करेए और जैसे downside arrow आगिया तब आपको exit कर लेना है अगर यहां exit नहीं होता है तो इस sell पर आपको exit कर लेना है यहां आपको फिर से बोला और नीचे जाएगा hold करिए यहां भी बोला और नीचे जाएगा hold करिए चिंग के अंदर देखते है कल हमने जो दिखाया था जुन वाला contract था अभी जुलाई चल रहा है और sell दे दिया था काफी नीचे आया था क्योंकि sell के पहले downside arrow बना था और यह जो buy है वो गलट trend है क्योंकि buy के पहले कोई upper side arrow नहीं बना है और अगर इसको seat number 2 के अंदर हम verify करते है तो already यह verify है देख सकते आप क्योंकि यह trade line को cross कर चुका है और साथ में यह जो buy है हम buy को check करते है seat number 2 के अंदर तो यहाँ trade line के उपर की तरफ cross नहीं किया है मतलब कि यह गलत ही trade है इसके अंदर side way market के वज़े से आ गया है तो आपको इसको ignore करना है कि नेचरल गेस के अंदर बाई signal जल रहा है confirm वाला और काफी लंबा चल चुका था और यह जून का है सोरी मैं जूलाई का लगा देता हूँ एकस्पाइर हो गया है उसके अंदर sell signal है और confirm है अभी चल रहा है और उसके पहले का बाई था confirm था यहां से आपका exit हो गया है निकल के अंदर बहुत दिनों से हमारा जोड़दार signal चल रहा है बाई के पहले upper side arrow बना था confirm था यहां आपको बोलाओर उपर जाएगा यहां आपको बोला और उपर जाएगा यहां बोला और उपर जाएगा hold करिये hold करिये hold करिये hold करिये तो maximum जितना उपर जाएगा बार बार आपको support देता रहता है कि और उपर जाएगा और उपर जाएगा यह sale है वो गलत है क्योंकि sale के पहले हमने बोला कि downside arrow होना जरूरी है पर नहीं बनाए तो मतलब कि यह गलत है अगर seat number 2 में इसको verify करते हैं तो देख लिजे यह trade line को cross नहीं कर पाया है तो यहां से भी गलत है यहां से भी गलत है इसको ignore कर दीजे यहां continue position रखिए यहां बोला और उपर जाएगा अभी भी बोल रहा है और उपर जाएगा काफी लंबा चल चुका है निकल करिबं उसने 884 से लेकर 908 करिबं 30.something दे चुका है गोल्ड के अंदर हमारा sell signal चल रहा है यह buy है वह गलत है क्योंकि buy के पहले कोई upperside arrow नहीं दिया है कल का भी signal आप देख चेक कर सकते हैं कोपर के अंदर sell signal चल रा है यह कोई भी buy signal confirm नहीं है क्योंकि buy के पहले upperside arrow नहीं बना है यहां भी buy के पहले अपर साइड एरो नहीं बना है, मतलब कि अब position continue रख सकते हैं, यह से side way, market का जो trend होता है, उसको ignore कर देता है, अब यहां देख लीजिए, तो यहां भी उसने कोई यह buy को हम देख चेक करते हैं, तो trade line को cross नहीं कर पाया, lead के अंदर देखते हैं, तो lead के अंदर कल हमने sell signal दिया, करीब हम ठाय बज़े something, और एक confirm था, और आपको 3-4 बार बोला, और नीचे जाएगा, और नीचे जाएगा, और नीचे जाएगा, seat number 2 के अंदर हम चेक करते हैं, तो already यहां से यह verify हो गया है, 155 से, काफी लंबा चला, silver के अंदर देखते हैं, तो silver के अंदर भी sell signal था, आया है, confirm है, जो के कल से चल रहा है, कल मैंने यह signal आपको दिखाया था, और उसके बाद भी वो करीब हम 100 पॉइंट नीचे गिर चुका है, यह buy है, वो wrong है, क्योंकि sideway के market के इसाब से, वो थोड़ा बाया गया, पर उपर नहीं जा पाया, आपको इसके अंदर trade नहीं करना था, तो crude oil का भी check कर लेता है, crude oil के अंदर हमारा buy signal था, जो के कल exit करवा दिया, sell आया है, और नीचे करीब हम गया है, 89, अभी बज़ रहा है, date बज़ रहा है, और ऐसे आता हमारा software का performance, और कोई performance देखना चाते है, तो फिर आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, हम उसका वीडियो बना कर upload कर देगे, thank you for watching दोस्तो, जाई है,